हेलो फ्रेंड्स, जब भी गुड्स एंड सर्विसेज के प्राइसेस साल दर साल लगातार बढ़ते जाएं तो आम भाषा में इसे इन्फ्लेशन कहा जाता है। इन्फ्लेशन का मतलब होता है कि इकोनॉमी में गुड्स एंड सर्विसेज का जो जनरल प्राइस लेवल है वो लगातार बढ़ते जा रहा है। गौर कीजिए कि हम यहाँ पर इकोनॉमी में जनरल प्राइस लेवल की बात कर रहे हैं, यानी अगर किसी एक या दो चीज़ों का प्राइस बढ़ रहा है तो इसे इन्फ्लेशन नहीं कहा जा सकता। चलिए देखते हैं कि रेट ऑफ इन्फ्लेशन किस तरह से कैलकुलेट किया जाता है। मान लीजिए कि इस साल जिन गुड्स एंड सर्विसेज का प्राइस पाँच हज़ार रुपये है, अगले साल ये प्राइस बढ़कर फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ हो जाए, तो रेट ऑफ इन्फ्लेशन कैलकुलेट करने के लिए हम लोग 2022 के प्राइस लेवल से 2021 के प्राइस लेवल को सब्ट्रैक्ट करेंगे और जो भी वैल्यू निकल कर आएगी उसे 2021 के प्राइस लेवल से डिवाइड करेंगे और उस वैल्यू को 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे। इस फॉर्मूले की हेल्प से जो वैल्यू निकल कर आ रही है वो है 10%। 10% इन्फ्लेशन का मतलब क्या होता है ये आप इस चार्ट की मदद से समझ सकते हैं। यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि इन गुड्स एंड सर्विसेज का प्राइस अगर 2021 में 5000 रुपीज़ है तो अगर अगले 20 सालों में एनुअल इन्फ्लेशन रेट 10% की रेट से बढ़ते रहे तो ये सेम गुड्स एंड सर्विसेज 2041 में 33,638 रुपीज़ के हो जाएंगे। तो आप समझ सकते हैं कि 10% इन्फ्लेशन किस तरह हमारे गुड्स एंड सर्विसेज को महंगा कर सकता है। बट इन्फ्लेशन का असर हमेशा इतना ख़राब नहीं होता, कुछ मामलों में इन्फ्लेशन अच्छी भी होती है, खासकर तब जब रेट ऑफ इन्फ्लेशन 0 से 4% के बीच में हो। इसे क्रीपिंग इन्फ्लेशन कहा जाता है। टू बी मोर स्पेसिफिक, अगर इन्फ्लेशन 2% से 4% के बीच में है तो इसे इकोनॉमी के लिए अच्छा माना जाता है, क्योंकि ऐसे में प्रोड्यूसर्स और ट्रेडर्स रीजनेबल प्रॉफिट्स कमा पाते हैं और इन्वेस्टर्स भी ऐसी इकोनॉमी में पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं। और यही कारण है कि 2 से 4% के बीच के इन्फ्लेशन के साथ इकोनॉमिक ग्रोथ को जनरली देखा जाता है। बट अगर इन्फ्लेशन 10% से 50% के बीच में हो जाए तो इसे गैलपिंग इन्फ्लेशन कहा जाता है। एक्चुअली कुछ बुक्स में आपको ये वैल्यू 10% से 100% दिखेगी, कहीं-कहीं पर आपको ये वैल्यू 10% से 200% दिखेगी, बट इन जनरल 10% से 50% के बीच के इन्फ्लेशन को ही गैलपिंग इन्फ्लेशन कहा जाता है। और अगर किसी देश में इन्फ्लेशन 10% से 50% के बीच में है तो इसे इकोनॉमी के लिए डेंजरस माना जाता है। याद कीजिए वो ग्राफ जो अभी थोड़ी देर पहले हमने देखा था, वहाँ पर हमने देखा था कि 10% इन्फ्लेशन ही गुड्स एंड सर्विसेज के प्राइसेस को इतनी तेज़ी से बढ़ा रहा था। तो अगर इन्फ्लेशन 50% तक पहुंच जाए तो इसे इकोनॉमी के लिए काफ़ी ज़्यादा डेंजरस माना जाएगा। इसीलिए गैलपिंग इन्फ्लेशन को हॉपिंग इन्फ्लेशन, जंपिंग इन्फ्लेशन या फिर रनिंग और रन अवे इन्फ्लेशन भी कहा जाता है।
अब बात करते हैं क्रीपिंग इन्फ्लेशन और गैलोपिंग इन्फ्लेशन के बीच की परसेंटेज के बारे में, यानी 4 परसेंट टू 10 परसेंट के इन्फ्लेशन के बारे में। बेसिकली अगर इन्फ्लेशन 4 परसेंट से 10 परसेंट के बीच में है तो इसे वॉकिंग इन्फ्लेशन कहा जाता है। वॉकिंग इन्फ्लेशन बेसिकली गवर्नमेंट और सेंट्रल बैंक्स के लिए एक अलर्ट मैकेनिज्म की तरह काम करता है। अगर इन्फ्लेशन इस रेंज में है तो ये सेंट्रल बैंक और गवर्नमेंट्स के लिए एक अलर्ट होता है कि अगर अब इन्फ्लेशन को कंट्रोल नहीं किया गया तो इन्फ्लेशन गैलोपिंग इन्फ्लेशन में कन्वर्ट हो सकती है, जो कि इकोनॉमी के लिए काफ़ी ज़्यादा डेंजरस होती है। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि जैसे जैसे इन्फ्लेशन बढ़ रही है वैसे वैसे ये इकोनॉमी के लिए और ज़्यादा डेंजरस हो जाती है। और ऐसा नहीं है कि इन्फ्लेशन 50 परसेंट तक ही राइज हो सकती है। इनफैक्ट इन्फ्लेशन 50 परसेंट से ज़्यादा भी हो सकती है। और अगर इन्फ्लेशन 50 परसेंट से ज़्यादा हो जाए तो उसे कहा जाता है हाइपर इन्फ्लेशन, जो कि एक्सट्रीम फॉर्म ऑफ इन्फ्लेशन है। और हाइपर इन्फ्लेशन में गुड्स और सर्विसेज के प्राइसेस ऑलमोस्ट हर दिन तेज़ी से बढ़ते चले जाते हैं। और ये वो सिचुएशन होती है जब इन्फ्लेशन आउट ऑफ कंट्रोल होती चली जाती है और कई बार इन्फ्लेशन का एनुअल परसेंटेज मिलियंस में पहुंच जाता है। और ऐसी सिचुएशन में पेपर मनी की जो वैल्यू है वो लगातार कम होती रहती है। इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। सोच के देखिए कि अगर इन्फ्लेशन वन मिलियन परसेंट हो तो जो ब्रेड का पैकेट हमारे देश में पचास रुपये का मिलता है, कल सुबह जब आप उठेंगे तो उसकी कीमत बढ़कर 1419 रुपीज़ हो चुकी होगी। इसको आप इस नज़रिए से भी देख सकते हैं कि आज की डेट में पचास रुपये में आप पूरे के पूरा ब्रेड का पैकेट खरीद पा रहे हैं, लेकिन कल सुबह इसी पचास रुपये के नोट में आपको सिर्फ ब्रेड का एक टुकड़ा ही मिलेगा। और यही होता है हाइपर इन्फ्लेशन के केस में। आपके पेपर मनी और आपकी करेंसी की जो वैल्यू है वो लगातार घटती चली जाती है। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि ये तो एक हाइपोथेटिकल केस है, वन मिलियन परसेंटेज इन्फ्लेशन कहाँ होता होगा, बट ऐसा नहीं है। 2008 में जिम्बाब्वे की annual inflation percentage 90 billion million percentage हो गई थी। ऐसे में वहाँ पर एक ब्रेड के पैकेट की कॉस्ट हो गई थी 3.5 करोड़ जिम्बाब्वे डॉलर्स। अब आप सोच के देखिए कि अगर एक ब्रेड के पैकेट को खरीदने के लिए साढ़े तीन करोड़ जिम्बाब्वे डॉलर्स देने पड़ रहे हैं तो बाकी चीज़ों को खरीदने के लिए तो हज़ारों करोड़ों जिम्बाब्वे डॉलर्स देने पड़ रहे होंगे। और 2008 में गूगल पे और दूसरी पेटीएम ऐप्स तो हुआ नहीं करती थी। ऐसे में जिम्बाब्वे के लोगों को रोज़मर्रा की चीज़ों को खरीदने के लिए सोच के देखिए कि कितने सारे करेंसी नोट्स बड़े-बड़े कार्टन्स में लेकर जाने पड़ रहे होंगे। इसीलिए वहाँ की गवर्नमेंट ने 2008 में 100 मिलियन डॉलर्स तक के नोट छाप दिए। बट ये नोट्स कितने भी मिलियंस या बिलियंस के हों, इसकी कोई वैल्यू नहीं थी। इनफैक्ट इकोनॉमिस्ट मैगजीन ने जिम्बाब्वे की करेंसी को वर्थलेस डिक्लेयर कर दिया था। और ऐसा भी नहीं है कि ऐसी सिचुएशन जिम्बाब्वे के साथ ही हुई, इससे पहले और इसके बाद भी इस तरह की सिचुएशन कई सारे देशों को झेलनी पड़ी है।
1923 में फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद जर्मनी को भी हाइपर इन्फ्लेशन का सामना करना पड़ा था और अभी रिसेंटली 2019 में वेनेजुएला के केस में भी हमें हाइपर इन्फ्लेशन देखने को मिला। तो आज की इस वीडियो में हम लोगों ने समझा कि इन्फ्लेशन क्या होती है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन और डिमांड पुल इन्फ्लेशन के कंसेप्ट से समझेंगे कि इन्फ्लेशन होती ही क्यों है। इंडियन हिस्ट्री, इंडियन पॉलिटी और इंडियन इकोनॉमी को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.